जय हिंद दोस्तों, मैं satish स्वागत करता हूं आपके channel exam practice with satish में। तो आज की वीडियो में लाया हूं EDUCATION AND LEADERSHIP के एक सब टॉपिक ASSESSMENT और EVALUATION को लेकर के, तो जिसका अर्थ होता है आकलन और मूल्यांकन। तो चलिए बढ़ते हैं आज की वीडियो में। पहला प्रश्न यह है कि छात्रों, छात्रों की अभिवृत्ति के मूल्यांकन की सबसे प्रचलित पद्धति है। इंग्लिश में पढ़ देता हूँ, the most popular method of evaluating the attitude of student. तो एटीट्यूड को, अ, मेज़र करने के लिए जो सबसे उपयुक्त है, स्वप्रगति सूची, सर्वेक्षण साक्षात्कार, जीवन संबंधी निबंधात्मक पद्धति या परोक्ष अवलोकन। तो इसका जो उत्तर है वह है सर्वेक्षण साक्षात्कार या इंग्लिश में सर्वे इंटरव्यू। अब इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। आपको पता होगा जो एटीट्यूड होता है, अभिवृत्ति होता है, वो किसी व्यक्ति, वस्तु या विचार के बारे में कोई एक रुझान होता है। तो किसी बच्चे की हर एक की चॉइस अलग होती है, रुझान अलग होते हैं। तो जब हम इंटरव्यू लेंगे उनका, उसके बारे में उनकी रुचियों के बारे में पूछेंगे, क्या नहीं पसंद है, तभी हम जान पाएंगे क्या उनका एटीट्यूड। तो इसके, इसीलिए इसका क्या हो गया, सर्वेक्षण साक्षात्कार। अगला प्रश्न देखते हैं, आकलन का कौन सा प्रकार शिक्षण अधिगम प्रक्रिया से संबंधित नहीं है? उपलब्धि, सतत, नैदानिक, उपचारात्मक। इंग्लिश में देख लेते हैं, which assessment type is not related to teaching learning process. आपके ऑप्शन है अचीवमेंट, कंटिन्यूअस, क्लिनिकल और रेमेडियल। तो आपको पता होगा जब शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का मतलब टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जो है, इससे रिलेटेड कौन सा मूल्यांकन नहीं है, वो है नैदानिक। नैदानिक का इसका हुआ क्लिनिकल, इसका मतलब जब कोई मानसिक स्वास्थ्य जिसका गड़बड़ हो जाता है, शारीरिक कमजोरी, तो इस तरह से यदि उसकी पढ़ाई बाधित होती है तो उसे क्लिनिकल कहा जाता है। तो ये शिक्षण, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया से संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, सतत और संचयी मूल्यांकन का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? विद्यालय छोड़ने वालों की दर को कम करना, शिक्षा ग्रहण करने पर अधिक ध्यान केंद्रित करना, तनाव और चिंता को कम करना या छात्रों को विद्यालय आने के लिए आकर्षित करना। तो आपको पता होगा जो कंटिन्यूअस और कम्युलेटिव इवैल्यूएशन कहलाता है वो क्यों है कि छात्रों की तनाव और चिंता को कम करना, क्योंकि लगातार उनका हर एक, ए, चैप्टर वाइज मूल्यांकन होता रहेगा तो उनके लिए चिंता नहीं रहेगी कि साल में एक बार जो परीक्षा होती है उस चिंता का भय नहीं रहेगा, तनाव नहीं रहेगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा रिड्यूसिंग स्ट्रेस एंड एंजाइटी, इसका ये उत्तर है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। आपका जो है एक विद्यार्थी उत्तर पुस्तिकाओं में मूल्यांकन के लिए आप पर पक्षपात का आक्षेप लगाता है, आप इसे कैसे हल करेंगे?
One of your student accuses you of bias for evaluation in answer sheet, how will you solve it? आपको एक आरोप लगा रहा है कि आपने कुछ उसमें गलती की है, गलत तरीके से चेक करी है कॉपी, तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो दंडात्मक कार्यवाही अपनाएँगे, आक्षेप को स्वीकार कर लेंगे, वास्तविक स्थिति को दिखाने का प्रयास करेंगे। तो आपको भी समझ आ गया होगा कि उसकी जो है वास्तविक स्थिति जो सिचुएशन की है, you will try to show his real status कि क्या दिक्कत है, जिससे उसे भी क्लियर हो जाएगा अगली बार से और आपके लिए भी क्लियर रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मूल्यांकन के वस्तुनिष्ठ प्रकार के परीक्षण पदों के गुणों को कौन सा सही रूप प्रदर्शित करता है? Which one of the following correctly represent the properties of objective type test items of assessment? तो जो ASSESSMENT के लिए ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट है तो वो कौन अच्छे से रिप्रेजेंट कर रहा है? उसमें वैधता, विश्वसनीयता होनी चाहिए, वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, वैधता, तटस्थता, सुविधाजनक, निर्माण में आसान। तो इसका सही उत्तर है वैधता और विश्वसनीयता, वैलिडिटी और रिलायबिलिटी। इसका मतलब आपके जो सा, सारे उत्तर जो हैं दिए गए हैं उनमें एक वैधता होनी चाहिए और विश्वसनीयता भी होनी चाहिए। ऑब्जेक्टिविटी से कहीं ऊपर ये सटीक उत्तर हो जाता है। आगे, अधिगम के लिए आकलन में क्या शामिल है? इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, ASSESSMENT फॉर लर्निंग इंक्लूड, क्या इंक्लूड है इसमें? शिक्षण जो है अधिगम से पहले के दौरान वो बाद में आकलन, स्व आकलन, औपचारिक अनौपचारिक पद्धतियों का प्रयोग, विद्यार्थियों व शैक्षणिक प्रतिक्रिया पर प्रक्रिया पर प्रतिक्रिया। इंग्लिश में देख लेते हैं कि ASSESSMENT क्या इंक्लूड करता है। इसमें है assessment before, during, after teaching learning, self assessment, formal as well as informal procedures, feedback for student and the process of teaching learning. तो ये सारे उत्तर आपके सही हैं कि अधिगम में आकलन के लिए ये सारे जो हैं शामिल हैं। तो चौथा उत्तर सही हो जाएगा, इंग्लिश में भी चौथा उत्तर सही हो जाएगा। उपलब्धि परीक्षण का मतलब होता है जो अचीवमेंट टेस्ट होता है कि निर्माण के लिए कौन सा सत्य नहीं है। इसमें विश्वसनीयता, मूल्यांकन, वैधता, वस्तुनिष्ठता। इंग्लिश में देख लेते हैं रिलायबिलिटी, इवेल्युएशन, वैलिडिटी और ऑब्जेक्टिविटी। तो इसमें मूल्यांकन शामिल नहीं है। जब भी कभी ए, होता है अचीवमेंट सर्वे, आपने पढ़ा होगा एक बहुत इंपॉर्टेंट है N A S, national achievement survey जो है वो होता है, सभी स्कूलों में कराया गया था और कई स्कूल के टीचर्स ने समझ लिया था कि ये बच्चों का टेस्ट है एक टाइप से। ये टेस्ट नहीं होता है, इसमें बस बच्चों का एक उपलब्धि पता करनी पड़ती है कि किस लेवल पे बच्चे हैं, तो उसके अनुसार हमें नीतियाँ बनानी पड़ती हैं कि हमें क्या करने की ज़रूरत है। तो ये इसमें कोई मार्क्स नहीं आते यदि अचीवमेंट टेस्ट है यदि किसी में मार्क्स आ रहे हैं तो हम उसे इवेल्युएशन कहेंगे, क्योंकि इसमें कोई मार्क्स नहीं है, इसलिए क्या है, मूल्यांकन गलत हो जाएगा। कौन सा सत्य नहीं है? तो मूल्यांकन। आगे देखते हैं, मूल्यांकन के दौरान एक शिक्षक अधिगमकर्ताओं के समग्र विकास को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न प्रकार की गतिविधियों, विभिन्न उपकरणों, तकनीक के उपयोग की संभावना को प्रदान करता है। तो यह किस प्रकार का मूल्यांकन है, फिर से देख लेते हैं। During evaluation a teacher provide scope for use of variety of activities, various tools, technique for promoting holistic development of learners. What type of evaluation is, is this? आपको पता है इस इवेल्युएशन में वो सब कुछ प्रोवाइड करा रहा है, एक्टिविटी, टूल्स वगैरह। तो ये फॉर, ये किस में आएगा आपका? ये आएगा आपका रचनात्मक मूल्यांकन में, जिसको हम कहते हैं फॉर्मेटिव इवेल्युएशन। और समेटिव क्या कहलाता है? ये जब ए, लास्ट में सत्र के अंत में लिया जाता है समेटिव कहलाता है, योगात्मक कहलाता है। निष्पक्ष मन से की गई प्रशंसा की मनोदृष्टि का मूल्य मानसिक के विचार से प्राप्त किया जा सकता है। कई बार मैं बताऊँ कि प्रश्न इतने घुमावदार होंगे हिंदी में, तो आपको हिंदी और इंग्लिश इसलिए दोनों तरीके से हमें पढ़ना है। इसी को इंग्लिश में पढ़ते हैं। An attitude of fair minded appreciation of its value can be obtained through a consideration of mental, mental measurement. इसका सही उत्तर हो जाएगा कि मेंटल मेजरमेंट से क्या हो जाएगा, consideration of mental fair minded appreciation. इसका सही उत्तर मेजरमेंट है। आज की वीडियो का जो है लास्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन के कार्यों में से एक नहीं है? आपको बताना है कि इंग्लिश में क्या है, which one of the following is not one of the function of evaluation. Evaluation का कौन फंक्शन नहीं है? फीडबैक, प्रतिपुष्टि, मोटिवेशन भी है, बेटर गाइडेंस भी होता है मूल्यांकन का कार्य, आइडियोलॉजिकल इंडोक्ट्रिनेशन ये नहीं होता है, वैचारिक शिक्षण देना ये जो है मूल्यांकन का कार्य नहीं होता है। मूल्यांकन में एक मोटिवेशन भी शामिल होता है, क्योंकि जब मूल्यांकन करेंगे तो मोटिवेशन भी आएगा और हम देंगे भी बाद में मोटिवेशन, यदि कम उसके मार्क्स हैं, अच्छे मार्क्स हैं तो भी मोटिवेट करेंगे, फीडबैक भी हम देते हैं, बेहतर मार्गदर्शन, ये सारा है। तो कौन सा एक नहीं है? तो वैचारिक शिक्षण करना या आइडियोलॉजिकल इंडोक्ट्रिनेशन। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपके जो क्वेश्चंस है बहुत सेलेक्टेड क्वेश्चंस लाया हूँ मैं, और ये जिसका टॉपिक था ASSESSMENT AND EVALUATION। उद्देश्य ये रहेगा कि आपके जो एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, आ, ये मैं आपको आश्वासन देता हूँ। और हम तैयारी कर रहे हैं सिक्सटी अपॉन सिक्सटी की, और मैं सारे ही एमसीक्यू सीरीज़ लाता रहूँगा, क्योंकि डिटेल में आप हर जगह पढ़ रहे होंगे, बुक से पढ़ रहे होंगे, तो एम सी के, एमसीक्यू के थ्रू आपकी संपूर्ण तैयारी ये मैं करवाऊंगा आपकी। और आपसे रिक्वेस्ट रहेगी यदि आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो ज़रूर लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम से आपके फ़ोन में, लैपटॉप में वीडियो आ जाए और इसी तरह हमारी वीडियोस देखते रहिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में and thank you so much for watching this video.